हेलो माय डियर स्टूडेंट्स, मैं हूं मीनू श्रीवास्तव और आज हम डिस्कस करेंगे इनकम्प्लीट डोमिनेंस के बारे में। इनकम्प्लीट डोमिनेंस बेसिकली वर्ड ये क्या कहता है? हमने कहा है कि हम बायोलॉजी के अंदर वर्ड्स को समझें कि वर्ड क्या कहता है। इनकम्प्लीट यानी कि जो पूरी तरीके से नहीं है, कंप्लीटली नहीं है। डोमिनेंस जो प्रभावी नहीं है पूरी तरीके से, ठीक है। इसको जैसे जैसे हम एग्जाम्पल समझेंगे वैसे वैसे इस चीज़ को हम समझते जाएंगे। इनकम्प्लीट डोमिनेंस बेसिकली सबसे पहले डिस्कवर की बाय कॉरेंस, कॉल कॉरेंस जो साइंटिस्ट थे उन्होंने डिस्कवर की in Mirabilis jalapa, in Mirabilis jalapa, four o'clock plant भी इसको हम बोलते हैं। मिराबिलिस जलापा प्लांट के अंदर इन्होंने डिस्कवर किया इनकम्प्लीट डोमिनेंस। इनकम्प्लीट डोमिनेंस कैसे डिस्कवर किया गया? देखिए यहाँ पर मैंने पूरी एनसीईआरटी की लाइंस ली हैं, उससे आपको समझ में आएगा कि एनसीईआरटी की लाइंस का मतलब क्या निकल रहा है। क्योंकि कई बार जो टीचर्स पढ़ाते हैं और जब बच्चा एनसीईआरटी पढ़ने बैठता है तो कहीं से कहीं तक कोई कोरिलेशन नहीं बैठता, तो इसलिए मैंने सोचा कि कुछ एनसीईआरटी की लाइंस लें ताकि आपको वहाँ से रिलेशन समझ में आए। When experiment on pea were repeated using other traits in another plants, यानी कि जो मेंडल ने पी प्लांट्स के एक्सपेरिमेंट्स किए थे और सेम जब लोगों को इसके बारे में पता लगा तो सेम एक्सपेरिमेंट अदर प्लांट्स पे ढूंढे जाने लगे, किए जाने लगे। It was found that sometimes the F one had a phenotype that did not resemble either of two parent as in between two. यानी कि ये एक लाइन क्या कह रही है कि ये देखा गया कि जो एफ वन हाइब्रिड है उसमें जो कैरेक्टर था वो कोई भी पेरेंट के अंदर वो कैरेक्टर नहीं था, ठीक है। यानी कि F one had a phenotype that did not resemble, जो कि बिल्कुल रिजेंबल नहीं था, either of two parent was in between two, दोनों के बीच में कहीं से कहीं तक कोई रिजेंबलेंस नहीं थी, समानता नहीं थी, ठीक है। अब यहाँ पर बेसिकली जैसे हमने कहा कि इसको ढूंढा गया, सबसे पहले कार्ल कॉरेंस ने मिराबिलिस जलापा प्लांट के अंदर दिया, बताया गया। एनसीईआरटी में जो एग्जाम्पल है वो एग्जाम्पल है फ्लावर कलर का। फ्लावर कलर स्नैपड्रैगन प्लांट में, यानी कि जो स्नैपड्रैगन प्लांट है, ये जो है ये स्नैपड्रैगन प्लांट जिसे हम डॉग प्लांट या एंटीरीनियम प्लांट भी कहते हैं, यानी कि इसे हम डॉग प्लांट या एंटीरीनियम प्लांट भी कहते हैं। जब यहाँ पर फ्लावर कलर रेड, ये वन का है, ये ना एग्जाम्पल वन का हम यहाँ कर रहे हैं, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है।
जब इसका रेड कलर के फ्लावर को व्हाइट कलर के फ्लावर से क्रॉस किया गया तो यहाँ पर हमें जो है ये देखा गया कि भाई आ, सोचा क्या गया कि मिलना कैसे चाहिए था, रेड, रेड मिलना चाहिए था क्योंकि कैपिटल आर और स्मॉल are जो है मिक्स हुआ है, तो यहाँ पर जो है यहाँ पर रेड कलर आना चाहिए था। चलिए हो सकता है कि व्हाइट कलर आता, लेकिन ना रेड कलर आया ना व्हाइट कलर आया, मतलब कि जो एफ वन हाइब्रिड था जो कि दोनों में से किसी के साथ भी समानता नहीं रखता था, और वो कलर आया पिंक। वो कलर कैसा आया? पिंक। जब अब इसको जांचने के लिए फिर से आगे इसका एफ वन से F one F two generation receive की गई। जब इसकी एफ टू जनरेशन रिसीव की गई तो देखिए यहाँ पर कैसा था, आ, अगर अपन ये आ, यहाँ पर मैं आर वन आर इसका करा के देखूं तो capital R small R capital R small R, जब इनको हाइब्रिड कराएंगे तो आपका इस तरीके से प्लांट मिलेगा, ये यहाँ से, ये यहाँ से, ये यहाँ से और ये यहाँ से। ये आपको रेड, ये आपको पिंक और ये आपको वाइट। तो ये आपको कैसा हो गया वन इज टू, तो एफ टू जनरेशन में कैसा रेशो आया one is to two is to one, यानी कि वन रेड टू पिंक और वन वाइट। ठीक है, ये आपको एफ टू जनरेशन में रिसीव हुआ। ठीक है, तो यहां पर ये एक एग्जाम्पल है स्नैपड्रैगन जिसके अंदर आपको इनकम्प्लीट डोमिनेंस है, यानी कि ना तो कैपिटल आर पूरी तरीके से डोमिनेंट है ना स्मॉल are पूरी तरीके से छुपा हुआ है, हाइड है। ठीक है, तो कैपिटल आर और स्मॉल are जब एक साथ डोमिनेंसी या एक साथ एक अपना प्रभाव दिखाना चाह रहे हैं तो एक पिंक कलर को वो जो है रिजेम्बलेंस दे रहे हैं, पिंक कलर को बता रहे हैं। ठीक है, सेकंड एग्जाम्पल फ्लावर कलर का ही है जिसे कॉर्नस ने ढूंढा था, वो है मिराबिलिस जलापा, जिसे गुले बांस या फोर ओ क्लॉक प्लांट भी कहा जाता है। यहाँ पर उन्होंने भी सेम चीज रिसीव की कि देखा कि जब रेड को व्हाइट से क्रॉस किया गया तो आपका पिंक कलर मिला और सेम आपको एफ टू जनरेशन में one is to two is to one का रेशो आपको एफ टू जनरेशन में मिला। ठीक है, सेम यहाँ पर एक और एग्जाम्पल जो कि नीट में पूछे जा चुके हैं काफी कुछ, इसमें थर्ड एग्जाम्पल है एंडोलिसियन फाउल, यानी कि एक तरीके का ये बर्ड है एंडोलिसियन फाउल, ठीक है, जिसका फेदर का कलर देखा गया जो कि इनकम्प्लीट डोमिनेंस को शो करता है।
यहाँ पर capital B capital B black colours और यहाँ पर small B small B white colour को शो करता है। जब कैपिटल बी और स्मॉल बी के साथ मिलाया गया तो देखा गया कि ये कलर आता है ब्लू कलर। ठीक है, ये कलर कैसा आता है? ब्लू कलर आता है। इसका मतलब ना तो ब्लू आया ना व्हाइट आया, ब्लू और व्हाइट का कहीं ना कहीं कुछ इंटरमीडिएट फॉर्म आया, इसीलिए इस फिनोमिना को हम बोलते हैं इनकम्प्लीट डोमिनेंस। इनकम्प्लीट डोमिनेंस की हम एक पूरी, आ, कह सकते हैं कि, अ, डेफिनेशन देख लेते हैं। इसके साथ साथ एनसीईआरटी में आपके एनसीईआरटी की बुक देखिए मेरे पास है, इसमें एनसीईआरटी की बुक में आपको पेज नंबर 76 पे, मेरे पास जो बुक है वो 76 पेज नंबर पे, कहीं पे आपको 77 पेज नंबर पे मिलेगा। ये है आपका इनकम्प्लीट डोमिनेंस का जो कि नीचे एक टॉपिक है, explanation of the concept of dominance. ये चीज हम समझाना चाह रहे हैं। अगर आपके पास एनसीईआरटी की बुक है तो आप उसे ओपन कर लीजिए और तब मैं आपको बोर्ड पे इस चीज को समझाऊँगी तो आपको ये चीज बहुत अच्छे से समझ में आएगी। देखिए इसके अंदर इनकम्प्लीट डोमिनेंस में यहाँ पर आपके एनसीईआरटी की बुक में जो मैंने कहा कि पेज नंबर 76 पे, या कुछ के बुक्स में हो सकता है नई बुक्स में आपको पेज नंबर 77 पे भी मिले, तो वो मैं थोड़ा सा आपको एक्सप्लेनेशन समझाती हूँ, क्योंकि बच्चों को इनकम्प्लीट डोमिनेंस के बाद ये जो मैंने लिखा हुआ है, यानी कि ये एनसीईआरटी की बुक से मैंने पूरा लिया हुआ है, explanation of the concept of dominance, ये आपको ये पैराग्राफ बच्चों को नहीं समझ में आता है। ठीक है, तो बड़ी हौच-पौच हो जाती है कि कैसे कैसे ये मतलब कहना क्या चाह रहा है। ठीक है, तो आप एनसीईआरटी की बुक ओपन कर लीजिए। मेरे अकॉर्डिंग, मेरी बुक के अकॉर्डिंग पेज नंबर 76 है, आपकी बुक के अकॉर्डिंग हो सकता है पेज नंबर एक दो डिफर हो। एनसीईआरटी की बुक है। इनकम्प्लीट डोमिनेंस के जस्ट नीचे यहाँ पर लिखा हुआ है, इनकम्प्लीट डोमिनेंस के पैराग्राफ कंप्लीट होने के बाद ये लिखा हुआ है explanation of the concept of dominance. ये हम समझेंगे क्यों, क्योंकि इसकी जो लाइंस हैं वो थोड़ी सी, आ, कह सकते हैं कंट्रोवर्शियल है या कुछ लाइंस हमें समझ में नहीं आती हैं। ठीक है, तो यहाँ पर देख लेते हैं what exactly is the dominance, why are the some alleles dominant, some recessive. To tackle this question we must understand what a gene does. Every gene, as you know by now, contains the information to express a particular trait. देखिए ये हम जानते हैं कि कोई भी जीन किसी भी पर्टिकुलर कैरेक्टरिस्टिक को एक्सप्रेस करने के लिए बनी हुई है। ठीक है, और यहाँ पर ये यही बात बोल रहा है कि every gene as you know by no by now contains the information to express a particular trait. In diploid organism there are two copies of each gene, यानी डिप्लॉयड ऑर्गेनिज्म में दो कॉपीज होती हैं एक जीन की। डिप्लॉयड ऑर्गेनिज्म में जैसे सपोज that कि हम ये देख लें कि हमारे पास सेक्स डिटर्मिनेशन के लिए एक्स और वाई या एक्स एक्स है, ठीक है। तो यहाँ पर हर जीन के लिए दो कॉपीज होंगी जिसे हम एलिलिक फॉर्म्स बोलते हैं। जैसा हम पी प्लांट्स में पढ़ते आए हैं, कैपिटल टी कैपिटल टी या कैपिटल टी स्मॉल टी या स्मॉल टी स्मॉल टी, यानी कि हमारे पास दो दो फॉर्म्स मौजूद हैं, ठीक है। वही ये बोल रहा है कि जो एलिलिक फॉर्म्स हैं वो कैसी हैं, there are two copies of each gene, ठीक है, that is as pair of alleles. Now these two alleles need not always be identical, यानी कि जरूरी नहीं है कि ये दोनों पेयर हमेशा सेम हो, यानी पेयर के मेंबर जो होंगे वो अलग-अलग भी हो सकते हैं। अगर सेम हुए तो हम उन्हें क्या बोलेंगे, होमोजाइगस। अगर सेम हुए, अगर सेम हुए तो हम उन्हें क्या बोलेंगे, होमोजाइगस। और अगर डिफरेंट हुए तो हम उन्हें क्या बोलेंगे, हेट्रोजाइगस। अगर डिफरेंट हुए तो हम उन्हें क्या बोलेंगे, हेट्रोजाइगस, ठीक है। ये ध्यान रखिएगा, ठीक है, जरूरी नहीं कि दोनों सेम हो, ठीक। यही बोल रहा है कि now these two alleles need not always be identical, as in heterozygote zygote one of them may be different due to some changes, as, uh, one of them may be different due to some changes that it has undergone, ठीक है। यहाँ पर सम चेंजेस से मतलब है म्यूटेशन, यानी कि हो सकता है किसी म्यूटेशन या कुछ चेंजेस की वजह से दूसरा एलिलिक पेयर क्या है, डिफर है, ठीक है। अब यहाँ पर, अ, which modified the information that particular allele contain, यानी कि जिस एलिलिक पेयर के अंदर जो इंफॉर्मेशन है, यहाँ पर हेट्रोजाइगस कंडीशन में वो कुछ म्यूटेशन या कुछ चेंजेस की वजह से क्या हो जाता है, इंफॉर्मेशन डिफर होती है। चलिए अब हम बात कर लेते हैं इससे आगे। इससे आगे मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए, let's take an example of a gene that contain the information for producing an enzyme, यानी कि यहाँ पर डोमिनेंसी के कंसेप्ट को समझाने के लिए एक ऐसी जीन ली गई है जो कि कोई एंजाइम प्रोड्यूस करती है और उस एंजाइम से, यानी कि यहाँ पर वो जो एंजाइम है, देखिए यहाँ पर जो एंजाइम है यानी कि कोई जीन है, ठीक है, ये कोई जीन है जैसे कैपिटल टी स्मॉल टी या कोई भी एक्स वाई जीन है, तो ये जो जीन है ये यहाँ पर क्या करती है, ये एक स्पेसिफिक एंजाइम को प्रोड्यूस करती है और ये एंजाइम जो होगा वो क्या करेगा कि वो किसी सबस्ट्रेट को चेंज करेगा। देख लेते हैं फटाफट से हम क्या कहते हैं एनसीईआरटी की बुक, ठीक है। Let's take an example of a gene that contain the information producing an enzyme. Now there are two copies of this gene, the two allelic forms, यानी कि दो एलिलिक फॉर्म है, ठीक है। अगर आप कैपिटल टी स्मॉल टी से अच्छे से समझ में आता है तो हम उसको समझ लेते हैं। The, uh, let us assume Now there are two copies of this gene, ठीक है, इस जीन की दो कॉपीज हैं, एक ये कैपिटल टी और एक जीन है स्मॉल टी, ठीक है। अब उसके बाद वो कह रहा है, अ, यहाँ तक जगह, ठीक है, let us example of gene that contain the information for producing an enzyme. Now there are two copies of this gene, और इस जीन की दो कॉपीज हैं, द टू एलिलिक फॉर्म्स, ये दो एलिलिक फॉर्म है कैपिटल टी और स्मॉल टी, ठीक है। Let us assume that the normal allele produce the normal enzyme. Normal allele कौन सा है? नॉर्मल एलील को मैंने नाम दिया है कैपिटल टी, है ना। नॉर्मल एलील मतलब कि जो अनमॉडिफाइड है, यानी कि जो कि आपका डोमिनेंट है, ठीक है। नॉर्मल एलील यानी कि आपका ये मान लीजिए यहाँ पर कैपिटल टी, ठीक है। ये जो नॉर्मल एलील है प्रोड्यूस द नॉर्मल एंजाइम, ये नॉर्मल एलील क्या कर रही है, एक नॉर्मल एंजाइम बना रही है, और उस नॉर्मल एंजाइम से क्या हो जाता है, that needed for the transformation of substrate S, और इस नॉर्मल एंजाइम से क्या हो जाता है, एक जो सबस्ट्रेट एस है वो कन्वर्ट होता है, यानी कि ये क्या करता है, किसी सबस्ट्रेट को कन्वर्ट करता है किसी भी एक्स वाई जेड, आ, मटेरियल में, ठीक है। तो यहाँ पर हमने नॉर्मल एलील को कैपिटल टी, यानी कि इसको आप बोल सकते हैं जो डोमिनेंट एलील है उसको मैंने कैपिटल टी नाम दिया है, ठीक है। उसके बाद theoretically the modified allele, modified allele कौन सा है, स्मॉल टी, जो रिसेसिव एलील है। जो आपका मॉडिफाइड एलील है वो आपका क्या है, रिसेसिव एलील है। Theoretical, theoretically the modified allele could be responsible for the production of, यानी कि अब जो स्मॉल टी है वो क्या करेगा, एक तो होगा आपका मॉडिफाइड एलील और एक होगा आपका अनमॉडिफाइड या आपका नॉर्मल एलील। कैपिटल टी जो होता है ये आपका नॉर्मल एलील है, स्मॉल टी आपका मॉडिफाइड एलील है। अब मॉडिफाइड एलील क्या करेगा उस पर डोमिनेंसी डिसाइड करती है, ठीक है। सपोज दैट हो सकता है कि जो नॉर्मल, अ, जो आपका मॉडिफाइड एलील है, अ, क्या क्या कर सकता है, या तो प्रोडक्शन और लेस एफिशिएंट एंजाइम, यानी कि हो सकता है कि ये जो आपका टी है वो प्रोड्यूस करता है, अ, ये जो आपका स्मॉल टी है, ठीक है, थ्योरेटिक ये आपका क्या है, ये स्मॉल टी है ना। स्मॉल टी के बारे में अपन बात कर रहे हैं। स्मॉल टी को यहाँ पर क्या नाम से दिया गया है, मॉडिफाइड एलील के नाम से। एनसीईआरटी की बुक में जो आपका मॉडिफाइड एलील है मतलब कि स्मॉल टी है, यानी कि आपका रिसेसिव एलील के बारे में बात कर रहा है, ठीक है। द नॉर्मल और लेस एफिशिएंट एंजाइम, ठीक है। और यहाँ पर ये लिखा गया है कि उसके बाद या तो हो सकता है कि ये स्मॉल टी या तो नॉर्मल या लेस एफिशिएंट एंजाइम प्रोड्यूस करे, या नॉन फंक्शनल एंजाइम प्रोड्यूस करे, या नॉन एंजाइम प्रोड्यूस करे, ठीक है। अब यहाँ पर वो क्या कह रहा है, in the first case, first case मतलब कि ये नॉर्मल और लेस एफिशिएंट वाला, in the first case the modified allele is equivalent to unmodified allele. Modified allele कौन सा है, स्मॉल टी, और किसके इक्वल हो गया ये? कैपिटल टी के। मतलब कैपिटल टी और स्मॉल टी दोनों मिलके क्या बना रहे हैं? एंजाइम बना रहे हैं। चाहे स्मॉल टी ने थोड़ा सा नॉर्मल बनाया हो या लेस एफिशिएंट बनाया हो, लेकिन वो कैपिटल टी को सपोर्ट कर रही है, ठीक है। कैपिटल टी को सपोर्ट करिए, it will produce the same phenotype trait, result in the transformation of substrate, such equivalent allele are very common, ठीक है। ये हम देखते हैं कि कैपिटल टी और स्मॉल टी जब मिलते हैं तो यहाँ पर डोमिनेंसी का कारण क्या है वो देखिए आप कि कैपिटल टी और स्मॉल टी, कैपिटल टी क्या है आपका modified allele, small T I capital T आपका अनमॉडिफाइड, ये क्या है आपका अनमॉडिफाइड, ठीक है, और स्मॉल टी आपका क्या है मॉडिफाइड। अब कैपिटल टी और स्मॉल टी ये आपका मॉडिफाइड, ये आपका अनमॉडिफाइड और ये मॉडिफाइड। स्मॉल टी ने क्या किया कि कैपिटल टी या तो कैपिटल टी को सपोर्ट किया, ठीक है, यानी कि या तो उसने स्मॉल टी ने क्या करा कि या तो नॉर्मल या लेस एफिशिएंट एंजाइम बनाया, ठीक है, और जिसकी वजह से स्मॉल टी ने क्या करा कि कैपिटल टी को सपोर्ट किया और फाइनली वो जो सबस्ट्रेट है उसको ट्रांसफॉर्म कर दिया एक्स वाई जेड किसी में भी, ठीक है, जिसकी वजह से कैरेक्टर शो हुए और कौन से कैरेक्टर शो हुए, डोमिनेंसी वाले कैरेक्टर शो हुए। समझ में आ गया? या हो सकता है नेक्स्ट आपका ये पॉइंट बोल रहा है, अब मैं एनसीईआरटी से लूँगी क्योंकि बाकी मेरे पास बोर्ड, मैंने कहा फिर आधा बोर्ड समझाने के लिए छोड़ दिया था, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हुआ, such equivalent allele pairs are very common, but if the allele produce a non functional enzyme और नॉन एंजाइम, यानी कि ये स्मॉल टी हो सकता है कि नॉन फंक्शनल एंजाइम भी प्रोड्यूस करे या नो एंजाइम भी प्रोड्यूस करे, तो क्या केस बनता है, the phenotype trait will only depend on the functioning of the unmodified allele. मतलब कि तब केवल और केवल जो है वहाँ पर जो है अगर सपोज that कि यहाँ पर नॉन फंक्शनल या नो, नो, कोई एंजाइम प्रोड्यूस नहीं किया जाता है, किसके थ्रू, स्मॉल टी के थ्रू, तो यहाँ पर टोटल डिपेंडेंसी किस पे हो जाती है, कैपिटल टी पे, ठीक है। तो कैपिटल टी फिर अपने आप को जिस आ, मतलब कि हो सकता है फिर कैपिटल टी जो एंजाइम बना रहा है वो उतना एफिशिएंट ना हो जो कि सबस्ट्रेट को मॉडिफाई कर सके, ठीक है। तो यही वो चीज कह रहा है, the phenotypic trait will only depend on the functioning of unmodified allele. The unmodified functioning allele which represent the original phenotype is the dominant allele and the modified allele is generally recessive allele. तो उन्होंने ये बताया है कि जिसको आप मॉडिफाइड बोल रहे हो वो बेसिकली कौन सा होता है, रेसेसिव एलील होता है, और जो अनमॉडिफाइड होता है वो आपका डोमिनेंट एलील होता है, ठीक है।
अब यहाँ पर hence in above example the recessive trait is seen due to the non functional enzyme और because of no enzyme is produced. तो कई बार रिसेसिवनेस इसलिए शो होती है क्योंकि वहां पर कोई एंजाइम स्मॉल टी के थ्रू नहीं बनाया जाता, जिसकी वजह से वो रिसेसिव रह जाता है और फिर फिनोटाइपिक कैरेक्टर टोटल और टोटल किस पे डिपेंड हो जाती है, कैपिटल टी पे, जो कि अनमॉडिफाइड अलील है। ठीक है, तो यहाँ पर ये जो है, ठीक है, तो यहाँ पर ये जो आपका इनकम्प्लीट डोमिनेंस है, इनकम्प्लीट डोमिनेंस यहाँ पर खत्म होता है। एक बार हम इसको समराइज कर लेते हैं। इसको डिस्कवर किया था कॉरेंस ने, मिराबिलिस जलापा, फोर ए, फोर ओ क्लॉक प्लांट या गुलेबांस प्लांट भी बोलते हैं उसको, और वहां पर उसने फ्लावर का कलर देखा था, पिंक कलर देखा था, ठीक है, रेड और व्हाइट को मिला के पिंक कलर रिसीव किया था। इनकम्प्लीट डोमिनेंस के अंदर फाइनली आपके एनसीईआरटी की बुक में डोमिनेंस क्यों होती है ये भी समझाया गया है, तो मैंने कोशिश की है कि आपको वो पार्ट भी समझ में आ जाए, क्यों? क्योंकि वो पार्ट जनरली बच्चों को समझ में नहीं आता है। ठीक है, होप आपने लेक्चर एंजॉय किया होगा। कोई भी डाउट है कमेंट सेक्शन में पूछिए। Thank you.